राजधानी शिमला में धार्मिक विवाद थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। मस्जिद विवाद के बाद अब रामकृष्ण मिशन और ब्रह्मा समाज के बीच यहाँ पर बड़ा विवाद खड़ा हो गया है। आप यहाँ देख सकते हैं कि यही वो संपत्ति है जिसको लेकर ब्रह्मों समाज और रामकृष्ण मिशन के बीच बड़ा विवाद उत्पन्न हो गया है। वास्तव में ये जो संपत्ति थी वो ब्रह्मों समाज की थी, लेकिन भले जमाने में इस संपत्ति को जो है रामकृष्ण परमहंस जो मिशन है उसको दान कर दिया गया था। दो दिन पहले जब शिमला में एक ब्रह्मों समाज का सम्मेलन हुआ, उस दौरान इसमें कब्जा करने की रणनीति बनी, क्योंकि ब्रह्मों समाज जो है भले ही संपत्ति पर ना सही, लेकिन ये जो मंदिर है इस पर अपना हक जताता है और दावा करता है कि ये उनकी संपत्ति है। फिलहाल मामला जो है सर्वोच्च न्यायालय में है, लेकिन इसी बीच जब ब्रह्मों समाज के लोग यहाँ पर पूजा अर्चना के लिए आए तो दो तीन घंटे बैठे रहे। ऐसे में रामकृष्ण मिशन ने BJP और ABP के लोगों को यहाँ फोन करके बुलाया। उसके बाद विवाद इतना बढ़ गया कि पत्थर और हाथापाई तक नौबत आ गई और कई लोग बताया जा रहा है कि इस घटना में घायल भी हुए हैं। फिलहाल सुरक्षा को देखते हुए यहाँ पर पुलिस बल तैनात किया गया है। अब देखना यही होगा कि इस मामले का क्या हल निकलता है, क्योंकि मामला संपत्ति से जुड़ा हुआ है और संपत्ति भी ऐसी जो कि माल रोड के साथ लगती है, जिसकी कीमत करोड़ों में है। एबीपी न्यूज़ के लिए शिमला से पराक्रम चंद।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABPLIVE Premium.